नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार shikshak bharti का जो है शासनादेश विज्ञप्ति जो है जारी हो गई है और जिलेवार रिक्तियों की संख्या भी जो है बता दी गई है। किन किन जिलों में किस प्रकार आपको फॉर्म भरना है, कहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहेगी, इस विषय में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं रिक्तियों की संख्या कितनी है किस ज़िले में। दोस्तों, विज्ञप्ति में पूरी तरीके से स्पष्ट कर दिया गया है कि जो पचहत्तर जनपद हैं उनका विकल्प अपनी इच्छानुसार वरीयता क्रम में भरा जाना अनिवार्य होगा। यानी कि आप जो है स्टेप बाय स्टेप एक दो तीन करके जो है वरीयता क्रम के अनुसार जिले भर सकते हैं। अगर बात करें रिक्तियों की तो आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो रिक्तियां हैं वो सीतापुर में हैं, लगभग ढाई हज़ार, हरदोई में चौबीस सौ पचास, जौनपुर में बाईस सौ सत्तर और कुशीनगर में बाईस सौ बीस, बदायूं में इक्कीस सौ, लखीमपुर में इक्कीस सौ, गाजीपुर में उन्नीस सौ बीस, गोंडा में सोलह सौ बीस, बलिया में सोलह सौ, सुल्तानपुर में पंद्रह सौ सत्तर, महाराजगंज में पंद्रह सौ साठ, आजमगढ़ में पंद्रह सौ पचास, कन्नौज में पंद्रह सौ, शाहजहाँपुर में चौदह सौ पचास, बस्ती में तीन सौ चालीस रिक्तियाँ हैं, प्रतापगढ़ में तीन सौ तीस, बाराबंकी में तेरह सौ दस, रामपुर में बारह सौ पचास, गोरखपुर में बारह सौ पचास, देवरिया में बारह सौ अड़तालीस, बरेली में बारह सौ बीस, मिर्जापुर में बारह सौ, बिजनौर में ग्यारह सौ तीस, उन्नाव में ग्यारह सौ बीस, चित्रकूट में एक हज़ार अस्सी, बांदा में एक हज़ार सत्तर, बहराइच में एक हज़ार साठ, सिद्धार्थनगर में एक हज़ार पचास, कासगंज में एक हज़ार दस, फर्रुखाबाद में एक हज़ार, प्रयागराज में नौ सौ नब्बे, मैनपुरी में नौ सौ चालीस, अलीगढ़ में नौ सौ चालीस, अयोध्या में आठ सौ अस्सी, पीलीभीत में आठ सौ सत्तर, बुलंदशहर में आठ सौ चालीस, आगरा में आठ सौ बीस, अमेठी में आठ सौ बीस। दूसरी तरफ देख लेते हैं, संत कबीर नगर में सात सौ अस्सी, मुरादाबाद में सात सौ पचास, अमरोहा में सात सौ बीस, कौशाम्बी में सात सौ, मथुरा में छः सौ नब्बे, हाथरस में छः सौ अस्सी, फिरोजाबाद में छः सौ अस्सी, संभल में छः सौ अस्सी, रायबरेली में छः सौ सत्तर, अम्बेडकर नगर में छः सौ साठ, भदोही में छः सौ पचास, सहारनपुर में छः सौ, इटावा में पाँच सौ नब्बे, ललितपुर में पाँच सौ नब्बे, औरैया में पाँच सौ पचास, एटा में पाँच सौ अस्सी, झांसी में पाँच सौ तीस, कानपुर देहात में पाँच सौ बीस, फतेहपुर में पाँच सौ बीस, हमीरपुर में चार सौ अस्सी, सोनभद्र में चार सौ पचास, बलरामपुर में चार सौ चालीस, चंदौली में चार सौ, जालौन में तीन सौ नब्बे, महोबा में तीन सौ सत्तर, कानपुर नगर में साढ़े तीन सौ, श्रावस्ती में दो सौ अस्सी, मुजफ्फरनगर दो सौ साठ, वाराणसी दो सौ तीस, मऊ दो सौ, शामली एक सौ साठ, हापुड़ में डेढ़ सौ, लखनऊ में डेढ़ सौ, गौतम बुद्ध नगर में एक सौ चालीस, मेरठ में एक सौ तीस, बागपत में सौ और गाजियाबाद में केवल दो रिक्तियां हैं। तो गाजियाबाद में सबसे कम और सीतापुर में सबसे ज़्यादा रिक्तियां हैं।
अब दोस्तों देखने वाली बात यह है कि आपका गुणांक कितना बन रहा है। यदि आपका गुणांक अधिक है तो आप अपने गृह जनपद वाले ज़िले में भर सकते हैं, गृह जनपद वाला ज़िला सबसे ऊपर रख सकते हैं वरीयता क्रम में। और यदि आपका गुणांक जो है अधिक है तो निश्चित रूप से आप केवल बीस ज़िले, बीस ज़िलों में फॉर्म भरें। और यदि आप जो है टॉपर हैं तो निश्चित रूप से आपका गृह जनपद आपको मिल जाएगा। लेकिन जिन अभ्यर्थियों का गुणांक कम है उनको क्या करना है, उनको इसी वरीयता क्रम के अनुसार भरना है जिस वरीयता क्रम के अनुसार रिक्तियां दी हुई हैं। हाँ, वह इतना कर सकते हैं कि ऊपर के जो आठ दस ज़िले हैं वहाँ फॉर्म भरने के बाद अपना गृह जनपद भी जो है भर सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा रिक्तियाँ जहाँ पर होती हैं वहाँ पर आ, आपका जो है नंबर आने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है, क्योंकि जहाँ पर सबसे ज़्यादा रिक्तियाँ हैं वहाँ पर काउंसलिंग भी सबसे ज़्यादा होगी, ये पूरी तरीके से तय है। तो दोस्तों जहाँ पे पच्चीस सौ रिक्तियाँ हैं, चौबीस सौ रिक्तियाँ हैं, इन ज़िलों को जो है आप वरीयता क्रम में सबसे ऊपर ज़रूर रखें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। वैसे ज़्यादातर स्टूडेंट जो है इसी प्रकार का जो है वरीयता क्रम जो यहाँ पे दिया हुआ है, इसी वरीयता क्रम के अनुसार जो है फॉर्म फिल करेंगे। लेकिन आपको आपका जो गृह जनपद है, यदि आपका गुणांक ज़्यादा है तो निश्चित रूप से आपको आपका गृह जनपद मिल सकता है। और चूँकि एक फॉर्म भरा जा रहा है, एक ही बार आपको फॉर्म भरना है और इसमें आवेदन में पूरी तरीके से स्पष्ट कर दिया है किसी प्रकार का संशोधन मान्य नहीं होगा। यानी कि आप जब फॉर्म भरें तो बहुत ही कायदे से फॉर्म भरें, बिल्कुल बिना किसी त्रुटि के फॉर्म भरें। और वरीयता क्रम में जब एक ही बार फॉर्म फॉर्म भरा जा रहा है तो निश्चित रूप से आप सभी ज़िलों को स्पष्ट रूप से इंगित कर दें। यानी कि यदि आपका गुणांक ज़्यादा है तो आप ज़िले कम भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जो है पूरे ज़िले नहीं फिल करेंगे और बहुत सारे लोग पूरे ज़िले फिल करेंगे। तो आपको करना क्या है, जहाँ पे रिक्तियाँ ज़्यादा हैं उन ज़िलों को ज़रूर शामिल करें। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ पूरी तरीके से स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि जो नई व्यवस्था है इसमें एक ही फॉर्म भरवाया जा रहा है, वहाँ पर लगभग ऐसी व्यवस्था आपकी विज्ञप्ति में है, जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें से जो गाइडलाइन जारी होगी वो निश्चित रूप से आप उसको पढ़ लीजिएगा, उसके बाद फॉर्म फिल कीजिएगा, क्योंकि प्रत्येक अभ्यर्थी को सभी पचहत्तर जिलों का विकल्प देना अनिवार्य है, जिससे जो है आगे चलकर जैसे जैसे काउंसलिंग होती जाएगी वैसे वैसे छांटने में आसानी रहेगी। तो प्रत्येक अभ्यर्थी को पचहत्तर जिलों का जो है विकल्प देना अनिवार्य कर दिया गया है इस भर्ती में, उनहत्तर हज़ार shikshak bharti में। तो आप गाइडलाइन को अवश्य रीड कर लें, उसके बाद गाइडलाइन के अनुसार ही जो है भरें। जिला आपकी चॉइस है, आप कौन सा जिला पहले चुनते हैं कौन सा बाद में, ये आप, लेकिन पचहत्तर जो ज़िले हैं ये आपको भरने हैं। दोस्तों ये जो नई व्यवस्था है बहुत अच्छी व्यवस्था है। आपको अलग-अलग ज़िलों में फॉर्म बिल्कुल भी फिल, फिल नहीं करने हैं, उसमें बहुत ज़्यादा समस्याएं हो जाती हैं।
और ये जो एक फॉर्म भरवाया जा रहा है ये बहुत ही अच्छा है। पिछली जो भर्तियां हुई हैं, जैसे बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस की भर्ती थी, तो उसमें हर ज़िले का अलग अलग फॉर्म भरवाया जाता था और प्रत्येक ज़िले का जो है पाँच पाँच सौ रुपये ड्राफ्ट का अलग से जो है उसमें लिया गया था। और वो भर्ती लगभग दो बार फॉर्म फिल कराए गए थे, फिर भी जो है भर्ती लास्ट तक इनकम्प्लीट थी। डिसीजन आने के बावजूद भी वो भर्ती इनकम्प्लीट थी। तो इसमें जो नियम गवर्नमेंट की तरफ से बनाया गया है बहुत अच्छा नियम है। आपको केवल काउंसलिंग के टाइम 500 का ड्राफ्ट लेकर जाना है। ये पूरी चीज़ें विज्ञप्ति में स्पष्ट कर दी हैं। और मैंने जो विज्ञप्ति के लिए वीडियो बनाया था, विज्ञप्ति जारी करके आपने थंबनेल देखा होगा, उसमें मैंने पूरी तरीके से बता दिया था। सेम वही विज्ञप्ति जो है पेपर में आज निकली है और आप लोग उस विज्ञप्ति को ज़रूर अपने पास सेव करके रखिएगा और साथ ही साथ जो रिक्तियों की संख्या है ये भी सेव करते रहें। और जैसे जैसे काउंसलिंग होती रहेगी निश्चित रूप से जो रिक्तियां हैं वो कम होती रहेंगी। तो आपको ये भी डाटा रखना है कि जिन ज़िलों में आपने फॉर्म भरे हैं वहाँ पर कितनी फर्स्ट काउंसलिंग में कितनी जगह फिल हुई हैं और कितनी जगहें अभी बाकी हैं। ये सब चीज़ें आपको अपने क्या कहते हैं बिल्कुल एक डायरी बना लीजिए, उस पर लिखते रहिए, ताकि जो हेर फेर पिछली भर्तियों में हुआ है डाइट लेवल पर या बेसिक शिक्षा विभाग लेवल पर, वो ना हो सके। जैसे मान लीजिए पहली काउंसलिंग में यहाँ 500 पद भर जाते हैं, तब यहाँ पर दो दो हज़ार रिक्तियाँ तब भी शेष होंगी। तो सेकंड काउंसलिंग में 2000 रिक्तियों के सापेक्ष अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। तो ये सब चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण रखती हैं किसी भी भर्ती के लिए। तो बिल्कुल भी जहाँ पे आपने फॉर्म अप्लाई किया है, जो जो आपके मन मनपसंद ज़िले हैं वहाँ का डाटा तो आपको अवश्य रखना है कि फर्स्ट काउंसलिंग में, सेकंड काउंसलिंग में, थर्ड काउंसलिंग में कितने कितने पद भरे जा रहे हैं। दोस्तों ये जो पेपर की कटिंग है इसको जो है आप, मैं इसको फेसबुक पे अपने फेसबुक पेज पे शेयर करता रहता हूँ, साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी शेयर करता करता रहता हूँ। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जा करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पर आपको लगातार जो है उनहत्तर हज़ार shikshak bharti से संबंधित जो है सूचनाएं मिलती रहेंगी। और साथ ही साथ आप लोग जो है फॉर्म को जब भरना तो बिल्कुल भी कायदे से भरना, क्योंकि किसी भी विज्ञप्ति में स्पष्ट कर दिया गया कि संशोधन का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन विज्ञप्ति में कर दिया, लेकिन नॉर्मली होता क्या है कि संशोधन का मौका एफिडेविट लगा करके दे दिया जाता है, ऐसी भी व्यवस्था है। लेकिन आप कोशिश करें कि किसी फॉर्म भरते समय किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि ना रहे। तो दोस्तों बहुत कुछ जानने को मिला होगा आपको इस वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलते हैं एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।